देखिए 2024 के lok sabha chunav को लेकर chirag paswan अपनी तैयारी शुरू कर चुके हैं और chirag paswan ऐलान कर दिए हैं कि हाजीपुर लोकसभा सीट से इस बार चुनाव लड़ेंगे। हालांकि chirag paswan अपनी जीत को लेकर अस्वस्थ हैं, लेकिन फिर भी किसी भी प्रकार का चांस नहीं लेना चाहते हैं और इसी को लेकर chirag paswan 16 जनवरी को हाजीपुर के वैशाली में chirag paswan का जनसंवाद कार्यक्रम है और इस कार्यक्रम को लेकर पूरी तैयारी शुरू की जा रही है और chirag paswan मुख्य अतिथि के रूप में वहां आएंगे। लेकिन इससे पहले आपको बता दें कि कार्यक्रम की तैयारी पूरी भव्य तरीके से की जा रही है और दस हजार लोगों की आने की आशंका है। और chirag paswan साफ तौर पर कह रहे हैं कि इस बार हाजीपुर लोकसभा सीट से जब chirag paswan चुनाव लड़ेंगे, देखिए युवा बिहारी chirag paswan की चर्चा पहले से ही खूब हो रही थी, क्योंकि chirag paswan bihar के चर्चित युवा नेता हैं और चर्चा में हमेशा से बने रहते हैं। लेकिन हाजीपुर लोकसभा सीट को लेकर chirag paswan इस बार और ज़्यादा उनकी चर्चा हो रही है bihar के राजनीति में। और 16 जनवरी को दस हजार से अधिक कार्यकर्ता वहां पर जुटेंगे और chirag paswan के जो पार्टी है यानी कि लोजपा रामविलास, जिसके राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं chirag paswan और अभी वर्तमान में जमुई के सांसद हैं। और हाजीपुर लोकसभा सीट को लेकर chirag paswan चुनावी मैदान में कमर कसकर अब उतर रहे हैं। 16 जनवरी को chirag paswan हाजीपुर के वैशाली में महाजनसंवाद कार्यक्रम करने वाले हैं और इसमें प्रदेश के कई बड़े नेता शामिल होंगे, कई बड़े-बड़े नेता पहुंचेंगे और इस कार्यक्रम को लेकर पूरी तरीके से तैयारी में chirag paswan के पार्टी के बैनर तले सभी कार्यकर्ता जुट चुके हैं और पूरी तैयारी की जा रही है। देखिए आज तेरह तारीख है और आज से तीन दिन बाद 16 जनवरी को यानी कि मंगलवार को वैशाली में chirag paswan का जनसंवाद कार्यक्रम है और chirag paswan हाजीपुर लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिए हैं। हालांकि chirag paswan पहली बार साल 2014 में जमुई लोकसभा सीट से चुनाव लड़े और उसके बाद 2019 में भी chirag paswan जमुई से चुनाव लड़े और दोनों बार जीत हासिल किए। अब तीसरी बार जब चर्चा हो रहा था कि chirag paswan जमुई से चुनाव लड़ेंगे या फिर हाजीपुर से, दो सीट की चर्चा हो रही थी, लेकिन अब जो कहा जा रहा है कि chirag paswan हाजीपुर लोकसभा सीट से चुनाव लड़ने की तैयारी कर रहे हैं और कहीं ना कहीं chirag paswan जिस तरीके से लगातार हाजीपुर सीट को लेकर बयान दे रहे हैं, इससे साफ तौर पर अंदाजा लगाया जा रहा है कि chirag paswan तीसरी बार हाजीपुर लोकसभा सीट से चुनाव लड़ेंगे। और फिलहाल वहां पर chirag paswan के चाचा केंद्रीय मंत्री pasu pati paras जी वहां से सांसद हैं, लेकिन जो 16 तारीख यानी कि 16 जनवरी को जो कार्यक्रम रखा गया है, जिसमें भारी संख्या में chirag paswan के जो कार्यकर्ता हैं और आम जो स्थानीय लोगों की भीड़ होगी, संख्या दस हजार से अधिक बताई जा रही है और तैयारी पूरी तरीके से की जा रही है। देखिए, इसी साल यानी कि 2024 में लोकसभा का चुनाव है और पूरे bihar के साथ साथ देश भर में चुनाव है और chirag paswan एनडीए के साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं और कह रहे हैं कि bihar में 40 के चालीसों सीट एनडीए जीतेगी। हालांकि chirag paswan लगातार दावा कर रहे हैं कि 40 के 40 सीट एनडीए जीतेगी। और आपको बता दें, हाजीपुर सीट को लेकर chirag paswan लगातार चर्चा में है। अपने चाचा यानी कि जो वर्तमान में वहां के सांसद हैं pasu pati paras, वह भी कह रहे हैं कि जब तक राजनीति में जिंदा रहेंगे हाजीपुर के लोगों की सेवा करेंगे और हाजीपुर से ही चुनाव लड़ेंगे। इसीलिए हाजीपुर का जो सीट है, हाजीपुर जो लोकसभा सीट है, चर्चा में बना हुआ है कि एक तरफ चाचा दावा कर रहे हैं कि हाजीपुर से हम चुनाव लड़ेंगे और दूसरी तरफ भतीजा यानी कि chirag paswan जो अब ऐलान कर रहे हैं कि हाजीपुर लोकसभा सीट से हम चुनाव लड़ेंगे। अब चाचा और भतीजे के बीच में जो सियासी जंग छिड़ा हुआ है, हालांकि हाजीपुर लोकसभा सीट से किसको टिकट मिलता है, लेकिन chirag paswan अपना तैयारी शुरू कर दिए हैं क्योंकि अब ज़्यादा वक्त नहीं है। 2024 के lok sabha chunav में जनवरी का महीना चल रहा है, लगभग तीन से चार महीने के अंदर में चुनाव होगा और chirag paswan अपना तैयारी शुरू कर रहे हैं। हालांकि हाजीपुर की जो जनता है chirag paswan को ज़्यादा पसंद करती है, फिर भी chirag paswan किसी भी तरीके का रिस्क नहीं लेना चाहते हैं और इसीलिए 16 जनवरी को जनसंवाद कार्यक्रम है जिसकी तैयारी chirag paswan के पार्टी यानी कि लोजपा रामविलास जोर शोर से कर रही है। और bihar के हाजीपुर जो लोकसभा सीट है शुरू से ही चर्चा का केंद्र बना हुआ है। आप क्या सोचते हैं chirag paswan और pasu pati paras को लेकर? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिएगा। bihar ek soch आप देख रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद।